Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी के अपने चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज जानते हैं krishna के आठ और महाभारत के अठारह अंक का सबसे बड़ा रहस्य क्या है। जी हाँ, पंचम वेद महाभारत में भारत का प्राचीन इतिहास है। यह ग्रंथ हमारे देश के मन प्राण में बसा हुआ है। यह भारत की राष्ट्रीय गाथा है। इस ग्रंथ में तत्कालीन भारत यानी कि आर्यावर्त का समग्र इतिहास वर्णित है। अपने आदर्श स्त्री पुरुषों के चरित्रों से हमारे देश के जनजीवन को यह प्रभावित करता रहा है। इसमें सैकड़ों पात्रों, स्थानों, घटनाओं तथा विचित्रताओं और विडंबनाओं का वर्णन है। प्रत्येक हिंदू के घर में महाभारत होना चाहिए। महाभारत में कई रहस्य भरे हुए हैं। महाभारत युद्ध में आठ और अठारह संख्या का बहुत महत्व है। तो आइए जानते हैं कि क्या है इसका रहस्य। महाभारत हर घर में होना चाहिए, इसका मतलब हमने ये नहीं कहा कि हर घर में लड़ाई होनी चाहिए। महाभारत जैसे महाभारत काव्य होना चाहिए, ग्रंथ होना चाहिए, जिससे कि हम सभी बहुत कुछ जीवन के लिए सीख सकते हैं। आठ को शनि का अंक माना जाता है। इस अंक के स्वामी ग्रह शनि है। कुछ अंक शास्त्री आठ अंक को अशुभ मानते हैं क्योंकि यह शनि से जुड़ा हुआ है। आठ अंक के व्यक्ति को हर चीज को पाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, तब कहीं जाकर के वह कुछ हासिल कर पाता है। यह अंक शनि का है और शनि व्यक्ति को तपा करके ही फल प्रदान करते हैं। श्री कृष्ण के जीवन में आठ अंक का अजब संयोग है। आइए जानते हैं इस रहस्यमयी अजब संयोग के बारे में। भगवान विष्णु ने आठवें मनु वैवस्वत के मन्यवरत के भगवान विष्णु ने आठवें मनु वैवस्वत के मनवंतर के अट्ठाईसवें द्वापर में आठवें अवतार श्री कृष्ण के रूप में देवकी के गर्भ से आठवें पुत्र के रूप में मथुरा के कारागार में जन्म लिया था। उनका जन्म भाद्रपद के उनका जन्म भाद्रपद के कृष्ण पक्ष की रात्रि के सात मुहूर्त निकल गए और जब आठवां उपस्थित हुआ तभी आधी रात के समय सबसे शुभ लग्न में हुआ था। उस लग्न पर केवल शुभ ग्रहों की दृष्टि थी। रोहिणी नक्षत्र तथा अष्टमी तिथि के संयोग से जयंती नामक योग में ईसा से तीन हजार एक सौ बारह वर्ष पहले उनका जन्म हुआ था। ज्योतिषियों के अनुसार उस समय शून्य काल यानी कि रात के बारह बजे थे। भगवान श्री कृष्ण वासुदेव के आठवें पुत्र थे। उनकी आठ सखियां, आठ पत्नियां, आठ मित्र और आठ शत्रु थे। गुरु संदीपनी ने कृष्ण को वेद शास्त्रों सहित गुरु संदीपनी ने कृष्ण को वेद शास्त्रों सहित चौदह विद्या और चौसठ कलाओं का ज्ञान दिया था। इस तरह से उनके जीवन में आठ का अंक बहुत महत्वपूर्ण है और उसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है। महाभारत से जुड़ा हुआ 18 अंक का रहस्य क्या है? महाभारत की पुस्तक में 18 अध्याय हैं। कृष्ण ने कुल 18 दिन तक अर्जुन को ज्ञान दिया था। 18 दिन तक ही युद्ध चला था। गीता में भी 18 अध्याय हैं। कौरवों और पांडवों की सेना भी कुल 18 अक्षौहिणी सेना थी, जिनमें कौरवों की 11 और पांडवों की 7 अक्षौहिणी सेना थी। युद्ध के प्रमुख सूत्रधार भी 18 थे। इस युद्ध में कुल 18 योद्धा ही जीवित बचे थे, जिनके नाम है कृष्ण, कृपाचार्य, कृतवर्मा, अश्वत्थामा, युयुत्सु, सात्यकी, युधिष्ठिर, अर्जुन, भीम, नकुल, सहदेव इत्यादि। दुर्योधन भी युद्ध की समाप्ति के बाद मारा गया था। युद्ध के प्रमुख सूत्रधार भी 18 थे, जिनके नाम थे धृतराष्ट्र, दुर्योधन, दुशासन, कर्ण, शकुनी, भीष्म, द्रोण, कृपाचार्य, अश्वत्थामा, कृतवर्मा, श्री कृष्ण, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल, सहदेव, द्रौपदी और विदुर। जी हाँ, तो सवाल उठता है कि सब कुछ 18 की संख्या में ही क्यों होता गया? क्या यह संयोग है या इसमें कोई रहस्य छिपा हुआ है? जी हाँ, सब कुछ उसमें 8 और कृष्ण के जीवन में सब कुछ 8। क्या इसका संबंध रहा है, जानेंगे किसी दिन नए एपिसोड में, नई जानकारी में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें। पूरा एपिसोड आप सभी ने देखा, इस बात की बेहद खुशी है हमें। आभार आप सभी का, धन्यवाद आप सभी का। अब मिलते हैं नई कथा के साथ, नए दिन, नई जानकारी के साथ। आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें, प्रेम से बोलें जय श्री कृष्णा।